तो आज के इस युवा आदिवसी युवा सास्क्रितिक महस्व के तहट जो यहां के युवाओं ने ये जो कारेक्रम हो रहा है इसके लिए बहुत अच्छी मेहनत की है मैं ये युवा पंच को और यहां के जितने भी साथी है जीनों ने इस कारेक्रम के लिए मदद की ऐसे डॉक्टर वकी और साथ में हमारे बुजूर्ग अमर सिंग भाई और यहां पर बैठे सभी भाई बहर सबको बढ़ाई तो दोस्तों मेरा परीचेई लार सिंग भाई ने दिया अपना जो समाज है खास करके मैं युवाओं से बात करूंगा आज कर युवा जो है वो समाज को छोड़के बेहोफी से दिसा भटक गए तो मुझे से भी याद आया है दोरे माफिल का मुझे होस नहीं है युवा से कहता हूँ कि दोरे माफिल का मुझे होस नहीं है मैं तो पीता हूँ मगर मैं का मुझे होस नहीं है दोरे माफिल का मुझे होस नहीं है मैं तो पीता हूँ मगर मैं का मुझे होस नहीं है जाना कईसे वो मकादूर है अंधेरा है जाना कईसे वो मकादूर है अंधेरा है मैं कशी जो रिकी करनी है तो दोसरों मैं आप लोगों को बतरना चाहता हूं कि इस टेश में आज हम देखे तो युवाओं की तादाज जो है वो साथ प्रतिसत हो गई है अभी हम जैसे भूडू भुचुर्ग अमर्शिक भाई पिछैसी पे नट आउट है और मैं साथ पे नौट आउट हूं आप किकेट के मेदान में खेलते हैं तो अभी के युओं थो के सैppen्टै ए Уुसके पिछे परन की आ है वे समझ जाने जैसी बात दिनका आज जवानी बदनाम यानि युवा हमारी जवानी बदनाम हो रही है खास करके मैं बताओं कि आदिवासी युवा आज हमारी जो दिशा है आज हम लोग बदनाम है मोटर साइकल से आज हम आदिवासी युवा बदनाम है इंटरनेट और मोबाइल से बदनाम है आज आदिवासी युवा बदनाम है दारु से बदनाम है आज आदिवासी युवा बदनाम है बेंड से बदनाम है यह क्या कहते है कि बेंड बाजार जिसे आज हम बदनाम हो गए यहां उद्गाटन हो रहा था और उद्गाटन के समय पे यहां जो हमारी सस्कुरुटी के बारे में बताए जा रहा था यहां आदिवसी समाज के तीन तत्वा यहां पर बैठे मुकेश भाई डेनियूल भाई को मैं बताना चाहता हूं कि आप पूरे देश में घुमते हैं कि आदिवसी समाज तीन तत्वा पर चलता है पहला स्रम स्रम दूसरा जो तत्व है वो समुख जिसको कहा जाता है और तीसरा जो है वो सथकारिया कि आज आप यूँए यूँवा लोगों ने जिप्ठ कर दिया कि हमारा समाज सहकारिय से जीता है और इस तरह से समु में अप्ता होता है कि ये अपनी परचान दोस्तों आज पूरे डेस्ट में ये जो व्यारा अप लोग जानतें ने ईए पूरे देश के आदिवाष्यों के उखर्टा कर रहा है और पूरे देश के युवाओ को खर्टा कर रहा है इन से पहले 25 साल पहले असर्व भाई चोधरी जिनों ने हमारे इलाके में आके एक्ता परिशत बनाने की कोशिच की और आज पूरे देश के आदिवाश्यों को खत्ता कर दिया उसके बाद में अमर्शित भाई चोधरी जिनों ने समणवेल मंच निकाला और पूरे देश के करने के लिए आज लोग यहां पर यह कारिक रहे हैं तो मुझे विश्वास है आप लोग फूरे देश के आदिवसी युवाव को खत्ता करें तो समझने जैसी बात है हम क्यों खता होते हैं कि हम पर जैसा ही एकता परिशत इकता हुई देश में फुरू हुई तो देश के आधिवाशी इकता हुए तो हुए पर देश के पूरे आधिवाशों ने अपनी ससकूरती को बचाने के लिए इक आरिकरम चालू करते हैं तो ये व्यारा का लिए बहुत बड़ी बात हुए समझ में देशे तो मैं एक बात पर अभी जा रहा हूँ अभी चंद दिन को लिए मेरा एक दोस्ति उसकी लड़की आई-पी-एस में पास हुई और पूरे भारत देश में हैं सिरफ पचास आदिवासी बच्चे आई-पी-एस में निकले लाल सिंग भाई तो इंटर्व्यू में उनको बिठाया और पूछा गया आप आदिवासी है तो उन्होंने बोला है मैं आदिवासी है वो लड़की उसका पिता जी बहुत बड़ा अपसर है बंबाई में यानि कमिशनर है आदिवासी बंबाई में उसकी लड़की वो मेरा दोस्त है उसको अधिवासी के पारा के बारे में आप जानती है आदिवासी के दो देव कौन्चे वो तो बंबाई में रहती है उसने बोला अधिवासी का देवधरपती है खलास बात कि आईपीएस की भीगरी जो लड़की हासिल कर रही है जो आईपेस होके एक आईएस आदिकारी बनने वाली लड़की वहां भुपाल में हार गई वो जीती नहीं इंटर्वी में प्रेन हो तो अपना जो समाज है आज हम देखते किस तरब जा रहा है और सरकार सरकार का काम है आप लोगों को मालूम है आपको मास्तर बनना है तो आपको टेट की परिक्षा जर्दी पड़ेगी और टेट की परिक्षा में आप बुरे हो जाते हैं तब तक पास नहीं होते ऐसी परिस्तिती आज नेवान हो रही है ऐसे में अगर इंटर्वी में पास होने के बाद में ऐसे सवाल पूछेगे तो युवाओं से कहता हूँ आप क्या जवाब दोगे मेरे भाई तो ये जो कारिक्रम है आपको बचाने का कारिक्रम हो रहा है और हम ये यानि ये लोग ये सितिकरना चाहते हैं कि हम कौन है हमारी असलियत क्या है हमारी परंपरा क्या है और हमारी यॉइंत टानें के लिए यानि समाज में जगरती हो है मैंने पहले यह कहा पहले ही ठेर में कहा। वैसे तो मुझे नहीं कहना चाहिए करनं कि किसी की एब को को कि नकाब ना कर थो द्रूंआ को कुछ अच्छी तरह से हम आजी आदिवसी होने के नाते आज जो आक्रमन हमारे पर हो रहा है आज हम सालों से पांचवी अनुसुची लगाने की कोशिश कर रहे हैं तो भी नहीं लग रही है उसके पिछे कारण किया समाज की पूरी दीशा एक तरब जा रही है जानते हैं वह बोलते हैं जयसे वह की जानते राजनिती क्या पढ़े लिखे जितने बनता है कि अपने समाज को हम लोगों को बचाने के लिए और हमारे समाज को बताने कि लिए कि रेक्राइब करेंगा को चुखे हैं हमारा इसको बिता नहीं है इसलिए हम को आधिवासित तरीके यानि आधिवासि के नाम पर आमारी परचान हम लोग मीटा के खत्मा कर चुके है इसलिए यहां पाच्वी अनुशुची नहीं लग रही है कितना भी हम अंदोलन करेंगे कितना भी जंकर्ष करेंगे पाच्वी अनुशुची नहीं लगेंगे तो इस देश में और आदिवासी समाज में जो 60 का युवावर्ग है वो मैदान में निकलो और मैदान में इस तरह से निकलो कि मेरी पेश्चार मेरे साथ वो सामने वाले पूरी दुनिया जुक जाएगी और पाच्वी अनुशुची भी लग जाएगी तो इसलिए यह सांस्कृति का कारिक्रम जरूरी है और जिसा जो है अभी हम लोग आप लोगों को बताता हूं मेरे यहां मेरे यहां नंदूर बार जी ले एक दिन में 42 एक्सिटन आते हैं मोटर साइकल पर युवा वर्क अपने युवा लोग एक दिन के 45 तो वहां पर वडवी डोक्टर है वह बताते हैं संग्लिया भर आप कार्यक्रम क्या कार्यक्रम कर रहे हैं हरोज 45 युवा मर रहे है तो आज यह जिसा है तो हम कहां जा रहे हैं यह समझ लेना पड़ेगा लुक्त करने पड़ेगी जुटाम करने पड़ेगी ऐसी परिस्टी आज डेश में आदिवासी समाज की दीजिसा सरह के यार मारे साजकूरती हमारी परांपरा आंपरेत्व के आरे मोट्यों हमना आपushima लोगों को बढ़ाता हूं यहां जो खाना बना हमारे साथपूरे में साथपूरे में मकई की रोटी मकई की रोटी और उडित की दाल वहां जाकर ढड़गाव में देखो पूरे हिंदुस्थान में एसी सुंदर लड़किया बेटिया नहीं है वहां बाहर से आने वाले वो सुन्दर लड़के को देखके मो चाटते हैं एसी लड़किया कहां से आ गई साथ पुड़े में वो मकई की रोटी और यह उरित का उरित की दाल है ना इसका तड़ा का इसलिए वहां बच्ची सुन्दर है और मैं आपको बताओं मेरी दादी 135 साल में मरी मेरे पिता जी के 11 भाई वो इसा कहती थी यह क्या 108 लगाई है है बोलती तो 180 कि लगाई है अरे एक जठके में बच्चाबाल ये जगू गाता था वी नवेक माझे पख वह स्वारा पकाथि पक्रेका गोच्ष के बिडेकर वी कोवेंगृ पकाती थी एक मितिन दवाखाने नहीं गई, 135 साल की उमर में एक भी इंजेक्शन नहीं लिया, वो बोलती थी, क्या 108 की बात करें, एक ही जटके में बच्चा बाहर, ऐसा बोलती थी, यह क्या लगाया है आप लोगों, खाना तो ठिक थाओ, ऐसा वो मेरी दादी कहती थी, आज भी दोस् हमारे सार्थपुरे की मैं आपको बात बताओ, अपने अधिवसी समझ में, तो एक टाका है ना, वो नमक भोता था, नमक खल चला के, तो पेत्रिया करके आजमी उदर, अरे, पेत्रिया, यह क्या कर रहा है, अरे, यार यह नमक भो रहा हूं, हैशा बोलता, अरे, पागर न एक किलो शक्कर लाता था, तो बारा महिने शक्कर पूर्ती थी, अपने नीचे वाले जाई, तभी चा बनती थी, तो आज वो लोग एक भी इंजेक्शन ने, और यह भिंडी तो समझ में जैसी बात ही, यह भिंडी, यह भिंडी खाने वाले को, जिद्की में कभी हारे टेक आए नहीं सकता, मैने में कम से कम आज देक्वी खाओ खाती भिंडी, आपको हारे टेक भी नहीं आएगा, लखवा भी नहीं आएगा, डाया भी थी नहीं और अपने बचों को पका देते हैं न, आपको यह विडिने की बखाई ए, ऐसा, ऐसा बॉलतेते हैं, फिर क्या होग लकवां होंगा यह होंगा जो अपना पारंपारिक खाना था यानि डान का भुज्या हमारे यहां दादर की रोटी और वहां की छोटे यानि जो दाल मुंकी डाल ऐसा पूरे देश में यानि जो विएंजन है उसमें विवित्त आज मैंने यहां देखा लोग आए तो हम लोगों को डेल गंट खणा रहे ना पराशा ताजमी को खाने के लिए वा खाना नंबर नहीं लगता था यह भी ठट गए हैं विचारे एक ही किसम का खाते काते यह भी ठट गए है और हमारे लोगे ना उधर दोड़ने लगे हैं अभी आपको बताओ यह चन अब जाएंगे शिरफ चने की चीज बनी है अलाग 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 चने में देने के चने बेज दने के भचे खाने के पापड़ी खाने के अरे यार सब चीज चने चने खाले ना अब जाते हैं अब लोगों को मालूम है राजा लोग घोड़ों को चने खीला थे आप अपने लोग बेचके और यह पोंगा पंडित आप जानते हैं यह वो खली उसमें कुछ नहीं है एक किलो एक किलो पोंगा पंडित अगर उसको तल दोना तो एक टेंपो बढ़ जाता ह है और अब और आज किलो जुवार पेचके एक ठेली पोंगा पंडित लेने का कारिकर पर दवा खाने नहीं जाएंगे तो कहां जाएंगे जिसमें कुछ भी नहीं है ऐसी चीजह तो नहर बाड़ी करके लंबा इस और आप लोगों को बताऊं ज्यादा में ज्यादा इस खाना खाओ आखी तब तक तक ये दुनिया में शिरफ आधिवासी बजने वाला है और उसको खाना बचने वाला है इसलिए किसी को छोड़ना नहीं है तो हमारे कौन कौन दुस्मन है इसकी पहिचान हम लोगों को करने ना पड़ेगा सबसे पहला खाना अच्छा खाओ जो पर मेरे समाज के सामने बोलने के लिए विगल भाई लाजसी भाई अमर्सिन भाई यहां के पंद आप लोगों ने मुझे अवसर दिया और आप लोग ने सुना इसके लिए सब का धन्यवाद और मिलेगे और अगला जो समय ना होने जा रहा है चेरवास में वहां पर अपन पूरे देश के चिंतन आने वाले हैं उनको भी सुनने के लिए आप आओ 14 15 जन्वरी को इतना कहें के मेरे ज़िए सब को आप की जेए खोब को बाबा सेंगला जादा आपनो